दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, तीन दिन तक होगी बिहार में तेज बारिश, मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। जी हाँ, बिहार में अगले तीन दिन तेज बारिश की संभावना है। आपको बता दें कि साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से पटना समेत राज्य के दक्षिणी पूर्वी और उत्तर पूर्वी जिलों में कहीं कहीं हल्की बारिश तो बूंदाबूंदी के साथ बादलों की गरज और बिजली चमकेगी। मौसम वैज्ञानिक की माने तो अगले चार दिनों तक न्यूनतम पारे में दो से चार डिग्री की वृद्धि के आसार है। मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से इन मौसमी प्रभावों को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में रोजगार मांगने वालों की संख्या तीन गुनी बढ़ी। केवल 10 महीने में दो लाख सड़सठ हजार बेरोजगारों ने पोर्टल पर कराया है रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, बिहार में रोजगार मांगने वालों की संख्या में वृद्धि हुई है। कोरोना काल में देश विदेश की कंपनियों से बेरोजगार हुए लोग अब रोजगार के लिए तेजी से निबंधन करा रहे हैं। आलम यह है कि पिछले पाँच साल की तुलना में इस साल जनवरी तक सबसे अधिक लोगों ने रोजगार के लिए निबंधन कराया है। पिछले साल की तुलना में चार गुना अधिक बेरोजगारों ने निबंधन पोर्टल पर किया है। बता दें कि रोजगार मांगने वालों में बेरोजगारों के साथ ही कुछ स्वरोजगार कर रहे लोग भी शामिल है। हालांकि राहत की बात यह है कि निबंधन करने वालों में एक भी छात्र नहीं है जो पढ़ाई के साथ साथ रोजगार भी मांग रहा हो। पोर्टल पर अब तक तेरह लाख से अधिक निबंधित हो चुके हैं। बेरोजगारों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने नेशनल करियर सर्विस पोर्टल बनाया है। अगली बड़ी खबर, एस टेट को लेकर सचिवालय में बवाल के बाद शिक्षा मंत्री बोले, मेरिट या नॉन मेरिट दोनों नियुक्ति के पात्र। जी हाँ, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि एस टेट दो हज़ार उन्नीस से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को अनावश्यक भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। उन्होंने कहा कि जिस समय यह परीक्षा फल आया था उसी समय सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया था कि जो भी उत्तीर्ण है, चाहे मेरिट लिस्ट में हो या नॉन मेरिट लिस्ट में, दोनों ही तरह के अभ्यर्थी सातवें चरण की नियुक्ति के लिए पात्रता रखते हैं। इसके अलावा शिक्षा मंत्री ने कहा कि वे इस संबंध में परेशान ना हो, कुछ तत्व बिना मतलब अभ्यर्थियों को गुमराह करते हैं। निजी क्षेत्र के विद्यालय के प्रबंधन को समझना चाहिए कि क्योंकि यह सिर्फ पात्रता परीक्षा है, मेरिट लिस्ट तो नियुक्ति हेतु जो आवेदन लिए जाते हैं उसका बनता है। पात्रता परीक्षा में सिर्फ उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण होता है, उसकी मेगा सूची नहीं होती है। अतः सभी उत्तीर्ण लोग नियुक्ति हेतु पात्रता रखते हैं। अगली बड़ी खबर, 24 महीने बाद बच्चों को मिलेगा गर्मा गर्म खाना। बिहार के बहत्तर हजार स्कूलों में सरकार ने 28 फरवरी से एमडीएम शुरू करने का दिया आदेश। जी हाँ, बिहार के लगभग बहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को 24 महीने बाद 28 फरवरी से गर्मा गर्म खाना मिलेगा। राज्य सरकार ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है।
आदेश के मुताबिक 12 फरवरी से राज्य भर के स्कूल खुल गए हैं, बच्चे स्कूल भी आने लगे हैं। ऐसे में सूखा राशन की जगह बच्चों को खाना बनाकर परोसना शुरू करें। विभाग की ओर से जारी आदेश में स्पष्ट रूप से कहा गया कि अगर बच्चों को खाना देने में कोताही बरती गई तो स्कूल व अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मार्च 2020 में कोरोना के प्रसार के बाद राज्य के सभी स्कूल बंद हो गए थे। इसके बाद नियम अनुसार लाभुक बच्चों के अभिभावकों को सूखा राशन और खाना बनाने के लिए अलग से पैसे दिए जा रहे थे। बड़ी खबर, सात से दस मार्च से पांचवी और आठवीं की परीक्षा, पहली से चौथी और छठवीं और सातवीं की परीक्षा 25 से 29 मार्च तक प्रमोट भी होंगी। जी हाँ, कोरोना के कारण स्कूलों में 2020 और 2021 में बच्चों को परीक्षा लिए बिना ही अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन इस साल सरकारी स्कूलों के बच्चों को मूल्यांकन के आधार पर अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। कक्षा पाँच और आठ की परीक्षा सात से दस मार्च तक होगी। वहीं दो पालियों में दस से बारह और एक से तीन बजे परीक्षा होगी, जबकि कक्षा एक से चार और छः व सात की परीक्षा होली के बाद पच्चीस से उनतीस मार्च तक होगी। बीपी ने जिलों को परीक्षा शेड्यूल जारी कर दिया है। आपको बता दें कि राज्य के लगभग इकहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में लगभग सवा करोड़ छात्र छात्राएं हैं। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने पहले ही कहा था कि इस साल बच्चों को परीक्षा लेकर ही अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। ग्रेड ए, बी, सी और डी वाले छात्र छात्राओं को प्रगति पत्र दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के पांच शहरों के बीच शुरू होगी हेलीकॉप्टर सेवाएं, वैशाली, पटना, गया, राजगीर और बोधगया शामिल। जी हाँ, बौद्ध सर्किट से जुड़े स्थल तक देश विदेश से पर्यटकों के पहुंचने की सुविधा के मद्देनजर इन्हें हवाई मार्ग से भी जोड़ा जाएगा। गया हवाई अड्डे को भी विस्तार दिया जाएगा। पर्यटन मंत्रालय की पहल अब एशियन डेवलपमेंट बैंक इसमें आर्थिक व तकनीकी सहयोग करेगा। नेशनल हेलीकॉप्टर सेवा से बिहार के वैशाली, पटना, गया, राजगीर एवं बोधगया के साथ यूपी के वाराणसी और कुशीनगर को भी जोड़ा जाना है। अगली बड़ी खबर, बिहार में किसानों को मिलेगा दो हेक्टेयर में खेती पर एक लाख रुपए का अनुदान। जी हाँ, बिहार के सूखा प्रभावित क्षेत्रों के किसानों को सरकार राष्ट्रीय संधारणीय कृषि मिशन के तहत दो हेक्टेयर जमीन में खेती करने पर एक लाख रुपए का प्रति वर्ष अनुदान देगी। सरकार ने यह प्रावधान किसानों को जलवायु अनुकूल खेती को बढ़ावा देने के लिए किया है। वर्षा आश्रित क्षेत्र विकास योजना के तहत किया गया है। कृषि विभाग सौ हेक्टेयर में योजना के तहत समेकित कृषि प्रणाली में विभिन्न फसलों, पशुधन, बागवानी, संधारण, संरक्षण, वर्मी कंपोस्ट यूनिट इत्यादि घटकों के लिए मदद करेगा। इसके तहत विशेष रूप से छोटे और सीमांत किसानों को प्रोत्साहित किया जाएगा। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देश के अनुसार इसी वित्तीय वर्ष से किसानों को योजना का लाभ दिया जाना है। राज्य स्तर पर इसके क्रियान्वयन के लिए कृषि सचिव और जिले में डीएम की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया गया है।
बड़ी खबर, राज्य के दिव्यांग जन एक अप्रैल तक करा ले यह काम, वरना सरकारी योजनाओं का नहीं मिलेगा लाभ, जिलों में चलेगा विशेष अभियान। जी हाँ, बिहार में नए वित्तीय वर्ष में एक अप्रैल के बाद ऑफलाइन दिव्यांगता प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। समाज कल्याण विभाग ने बिहार में एक अप्रैल के बाद ऑनलाइन दिव्यांगता प्रमाण पत्र को अनिवार्य कर दिया है। ऑनलाइन दिव्यांगता प्रमाण पत्र के माध्यम से ही यूआईडी को जनरेट किया जाएगा। विभाग ने सभी जिलों को ऑनलाइन दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनाने को लेकर विशेष अभियान चलाने का निर्देश दिया है। भारत सरकार के निर्देश के बाद राज्य सरकार की ओर से इस संबंध में पहल तेजी की गई है। केंद्र सरकार ने अगस्त 2022 तक सभी दिव्यांगजनों को प्रमाण पत्र को ऑनलाइन करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सिंचाई और बाढ़ की योजनाओं की मॉनिटरिंग आसान, मंत्री ने लॉन्च किया दृष्टि ऐप। जी हाँ, बिहार में सिंचाई और बाढ़ की योजनाओं की मॉनिटरिंग अब एप्लीकेशन के माध्यम से होगी। इसके लिए गुरुवार को जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने दृष्टि ऐप लॉन्च किया है। परियोजना प्रबंधन में आदर्श बदलाव लाने और पारदर्शिता बढ़ाने के लिए लॉन्च किया गया यह ऐप अपनी तरफ का एक पहल system to handle and track information app है। इससे निरीक्षण अधिकारियों को परियोजनाओं की प्रगति के बारे में रियल टाइम रिपोर्टिंग बाध्यकारी हो गई है। अनिवार्य रूप से रिपोर्ट की अपलोड करना होगा। इस अवसर पर मंत्री श्री झा ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हमेशा सिस्टम को प्रभावी और कुशल बनाने के लिए तकनीक के उपयोग को प्रोत्साहित किया है। बड़ी खबर, पीएम मोदी ने रूसी राष्ट्रपति पुतिन से की बात, युद्ध रोकने की की अपील। जी हाँ, यूक्रेन संकट के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से बात की है। गुरुवार रात फोन पर हुई बातचीत में पीएम मोदी ने यूक्रेन में फंसे भारतीयों और उनकी सुरक्षा का मुद्दा भी उठाया। इसके अलावा पुतिन ने पीएम मोदी को ताजा हालात की जानकारी भी दी है। पीएम मोदी ने पुतिन को कहा है कि हालात का समाधान बातचीत से ही होगा। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक पीएम मोदी ने रूसी राष्ट्रपति से हिंसा पर तत्काल रोक लगाने की अपील की है और राजनयिक वार्ता और बातचीत के जरिए रास्ते पर लौटने के लिए सभी पक्षों को ठोस प्रयास करने का भी आह्वान किया है। खबर, बिहार में तंबाकू वाले गुटखा व पान मसाला पर फिर लगा प्रतिबंध, स्वास्थ्य विभाग के आदेश के बाद अब बढ़ेगी सख्ती। जी हाँ, बिहार में स्वास्थ्य विभाग ने एक बार फिर तंबाकू से निर्मित होने वाले सभी प्रकार के गुटखा और पान मसाले के उत्पादन, भंडारण, परिवहन, बिक्री और प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगा दिया है। तंबाकू से बनने वाले पान मसाला और गुटखा पर प्रतिबंध पूरे एक वर्ष के लिए लगाया गया है। स्वास्थ्य विभाग के जारी आदेश में कहा गया है कि गुटखा और पान मसाला में तंबाकू व निकोटीन मिलाकर बेचना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। सर्वोच्च न्यायालय के सितंबर 2016 के आदेश का हवाला देते हुए कहा गया है कि इस प्रकार के खाद्य पदार्थों की बिक्री पर पूरी तरह रोक रहेगी। गुटखा और पान मसाला खाद्य पदार्थ की श्रेणी में आते हैं, लिहाजा ऐसे पदार्थों की बिक्री को राज्य में प्रतिबंधित किया गया है।
बड़ी खबर, वैक्सीनेशन में पुरुषों से आगे है बिहार की महिलाएं। देश में दिखा बिहार की आधी आबादी का जज्बा, छह करोड़ महिलाओं ने लगवाया है कोरोना का टीका। जी हाँ, घूंघट में रहने वाले महिलाओं ने बिहार का मान पूरे देश में बढ़ाया है। देश में सबसे अधिक वैक्सीनेशन करने वाले राज्यों में बिहार टॉप पाँच में है। अब तक छह करोड़ दो लाख बिरासी हजार एक सौ बिरासी महिलाओं ने वैक्सीनेशन कराया है, जबकि पुरुषों की संख्या पाँच करोड़ छिहत्तर लाख बासठ हजार पाँच सौ छिहत्तर है। वैक्सीनेशन में टॉप पर उत्तर प्रदेश, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे पर पश्चिम बंगाल है। बिहार को चौथे नंबर पर पहुंचाने वाले आधी आबादी ने कोरोना से सुरक्षा में पुरुषों को पीछे छोड़ दिया है। बता दें कि वैक्सीनेशन में बिहार, गुजरात और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों से काफी आगे है। सर्वाधिक वैक्सीनेशन कराने में मध्य प्रदेश पांचवें नंबर पर है, जबकि गुजरात का नंबर देश में छठवां है। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि बिहार को देश में चौथा स्थान दिलाने में महिलाओं की भूमिका काफी अधिक रही है। महिलाएं बढ़कर आगे आई है। देश के अन्य कई राज्यों में महिलाएं वैक्सीनेशन के लिए पुरुषों की अपेक्षा कम आगे आई है, लेकिन बिहार में शुरुआती दौर से बढ़ चढ़कर आगे आई है। अगली बड़ी खबर, 26 मार्च से शुरू होगा आईपीएल। महाराष्ट्र में खेले जाएंगे लीग स्टेज के 70 मुकाबले, जल्द जारी होगा शेड्यूल। जी हाँ, आईपीएल 2022 की शुरुआत 26 मार्च से होगी। गुरुवार को हुई आईपीएल गवर्निंग काउंसिल में इसका फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि लीग स्टेज के सभी 70 मुकाबले महाराष्ट्र में खेले जाएंगे। 55 मैच मुंबई और 15 पुणे में होंगे। मुंबई में खेले जाने वाले सभी मुकाबले वानखेड़े, डीवाई पाटिल और ब्रेटॉन स्टेडियम में होंगे। वहीं पुणे के मैच एमसी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले जाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, टीम इंडिया ने श्रीलंका को बासठ रन से हराकर किया कमाल। टी ट्वेंटी आई क्रिकेट में तोड़ा पाकिस्तान का रिकॉर्ड। जी हाँ, भारतीय टीम ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में एक खास उपलब्धि अपने नाम कर ली है। भारतीय टीम ने एक तरह से अपने ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है। श्रीलंका के खिलाफ लखनऊ के मैदान पर तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मुकाबले में जैसे ही भारतीय टीम ने जीत हासिल की तो टीम ने लगातार दसवां टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच अपने नाम किया है। इस तरह पाकिस्तान का रिकॉर्ड भारत ने तोड़ दिया है। पाकिस्तान ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में लगातार नौ मैचों में जीत हासिल की थी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में बेरोजगारों की संख्या बढ़ने का मुख्य कारण क्या है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।